Welcome to your channel friends अगर आपको वीडियो पसंद आए तो like comment and YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Film the tomorrow war Dan Forester की कहानी है। वर्तमान में वह एक स्कूल में टीचर है, एक नौ साल की उसकी बेटी है और एक खूबसूरत सी बीवी है। तो चलिए फिल्म शुरू करते हैं। दिसंबर 2022 अमेरिका। डैन के घर पर क्रिसमस पार्टी चल रही है। वो अपनी छोटी बेटी के साथ बैठकर फुटबॉल वर्ल्ड कप का फाइनल देख रहा है। तभी अचानक फुटबॉल फील्ड के बीचों बीच एक पोर्टल खुलता है। कुछ इंसान एंटर करते हैं, बताते हैं कि वो भविष्य से आए हैं और अब से 11 महीने बाद इंसानों का नामो निशान मिट जाएगा। इंसानों को खत्म करेगी एलियन जीवों की प्रजाति, लेकिन ऐसा होने से रोका जा सकता है अगर इंसान भविष्य में जाकर उन जीवों को खत्म कर सके तो। दुनिया भर के देश लग जाते हैं अपने फौजियों को भेजने के लिए, लेकिन यहाँ भी एक कैच है। भविष्य में जाने के लिए हर इंसान फिट नहीं है। जाने वालों को एक टेस्ट से गुजरना होता है और अगर क्लियर कर पाए तो आगे जा सकते हैं। सब फौजी ये टेस्ट क्लियर नहीं कर पाते। जितने लोग टेस्ट क्लियर कर भविष्य में जाते हैं, उनमें से गिने चुने ही जिंदा लौटते हैं। नतीजतन लोग कम पढ़ने लगते हैं। ऐसे में सरकार आम लोगों को वॉलंटियर करने को कहती है। डैन को भी बुलाया जाता है। टेस्ट क्लियर करने के बाद उसे भविष्य में भेजा जाता है। डैन का किरदार निभाया है क्रिस प्रैट ने, जिनके किरदार स्टार लॉर्ड पर भी दुनिया बचाने का जिम्मा आया था एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में। वहां इनके किरदार की एक हरकत से दुनिया का क्या हाल हुआ था, वो बताने की जरूरत नहीं। आगे फिल्म का सीन कुछ इस प्रकार है। एक साल के ड्राफ्ट कॉन्ट्रैक्ट और बढ़ते युद्ध विरोधी आंदोलन के बाद मानवता के जीवित रहने की बहुत कम उम्मीद है। डैन को एक नोटिस मिलता है कि उनका कॉन्ट्रैक्ट तैयार किया गया है और बुनियादी प्रशिक्षण के लिए अन्य ड्राफ्टीज के साथ रिपोर्ट करना है। डैन ने साथी ड्राफ्टी चार्ली के साथ निष्कर्ष निकाला कि एक विरोधाभास को रोकने के लिए युद्ध शुरू होने से पहले ही ड्राफ्ट किए गए लोगों की मृत्यु हो चुकी है। ड्राफ्टियों को समय पर मियामी बीच पर भेजा जाता है, लेकिन शहर के ऊपर गलत स्थान पर गिराए जाने के कारण कुछ ही बच जाते हैं। कर्नल फॉरेस्टर ने क्षेत्र को निष्फल होने से पहले पास के प्रयोगशाला कर्मियों को बचाने के लिए ड्राफ्टीज को आदेश दिया। ड्राफ्टी प्रयोगशाला कर्मियों को मृत पाते हैं। चार्ली, डोरियन और डैन को छोड़कर लगभग सभी की मृत्यु हो जाती है।
बचे हुए लोग डोमिनिकन गणराज्य में एक सैन्य छावनी में जागते हैं। डैन कर्नल फॉरेस्टर को रिपोर्ट करता है, जो उसकी बड़ी बेटी मुरी है। वह अनुरोध करती है कि वह एक मादा व्हाइट स्पाइक नाम की एलियन को पकड़ने के मिशन पर उसके साथ जाए, जो आमतौर पर सामना किए गए पुरुषों की तुलना में दुर्लभ है। वे मादा को पिंजरे में बंद कर देते हैं। सैकड़ों नर उनके स्थान पर उतरते हैं। जैसे ही मादा के साथ हेलीकॉप्टर उतरता है, डैन और मुरी बचाव के लिए एक समुद्र तट पर भाग जाते हैं। मुरी डैन को बताती है कि वह अपने जीवन से असंतुष्ट हो जाता है, अपने परिवार को छोड़ देता है और 2030 में एक कार दुर्घटना में मर जाता है। डैन, मुरी और मादा व्हाइट स्पाइक को समुद्र के बीच में एक मजबूत तेल रिग में ले जाया जाता है जिसमें जंपलिंक होता है, वह उपकरण जो समय यात्रा की सुविधा प्रदान करता है। डैन और मुरी एक ऐसा टॉक्सिन बनाने पर काम करते हैं जो व्हाइट स्पाइक्स को मार सकता है। नर व्हाइट स्पाइक्स मादा को मुक्त करने के लिए हमला करते हैं और आगे निकल जाते हैं, और मुरी ने डैन को अतीत में वापस भेजने के लिए खुद को बलिदान कर दिया। डैन सेना को वादा देने की कोशिश करता है ताकि इसे भविष्य में भेजा जा सके, लेकिन वे ऐसा करने में असमर्थ हैं क्योंकि व्हाइट स्पाइक्स द्वारा जंपलिंक को नष्ट कर दिया गया है और उनका ध्यान वर्तमान में संकटों से निपटने पर केंद्रित है। अपनी पत्नी के साथ विचार मंथन करते हुए, डैन ने निष्कर्ष निकाला कि व्हाइट स्पाइक्स 2048 में नहीं आए थे, वह बहुत पहले आए थे। चार्ली के साथ परामर्श करते हुए, वे मानते हैं कि व्हाइट स्पाइक्स पहले से ही पृथ्वी पर हैं और ग्लोबल वार्मिंग के कारण वे पिघल गए और बर्फ की टोपी के नीचे से निकल गए। डैन अपने सिद्धांत को साबित करने के लिए ड्राफ्टियों, भविष्य के सैनिकों और अपने विमुख पिता के एक समूह के साथ रूस के लिए एक मिशन का नेतृत्व करता है। कॉम्सोमोलेट्स द्वीप पर विज्ञान अकादमी ग्लेशियर में। टीम को ग्लेशियर के अंदर एक दुर्घटनाग्रस्त विदेशी जहाज मिलता है। वे दुनिया को समस्या के बारे में बताने पर बहस करते हैं, लेकिन खतरे को वहीं खत्म करने का फैसला करते हैं। एक बार अंदर जाने के बाद, उन्हें पता चलता है कि विदेशी जहाज व्हाइट स्पाइक्स जहाज नहीं है, और व्हाइट स्पाइक्स इसके बजाय मृत विदेशी चालक दल के कार्गो थे। वे निष्क्रिय व्हाइट स्पाइक्स को विष के साथ इंजेक्ट करते हैं। डैन और उसके पिता एक बची हुई मादा का शिकार करके उसे मार डालते हैं। इस ज्ञान के साथ कि युद्ध टल गया है, डैन अपने परिवार से मिलने के लिए अपने विमुख पिता, जेम्स को घर लाता है।